आपका वेट कर रहा हूं इस पार थोड़ा सा मैंने चेंजिस किये हैं कोशिस कर रहा हूं कि आपको बेटर क्लियाइटी मिले और स्टेबिलिटी मिले आपको अगर वाइस क्लियर नहीं हो तो फिर आप मुझे बताएगा क्लिस ओके मैं तोड़ा सा सेटिंग कर रहा हूं स्वरी फॉर बैट आप सही है मैं आ जाता हूं अपना देखने के लिए अपना दूसरा चैनल लिया हूं उसरा मॉबाइल इसमें देखते हैं कि कैसे कर सकते हैं आपके जो कोशन्स आ रहे हैं इसमें मुझे देखने हैं कि मैं अपने कोशन्स में क्या आ रहे हैं ओके फाइंड दीवी पंजवानी जी आप हैं उसके बाद फिन साई इंटरप्राइज आये हैं रोशन चोंद्री बंदारी जी बॉर्ण प्राफ्टूनून आदिवन मी फाइंड आप लोग का सुक्रिया थेंकी सो मच मेरा हेल्ड के लिए आप लोग कैसे हैं सबढ़िया बहुत सारे कोशन्स मिल रहे हैं थेंक्यू किरण जी थेंक्यू सो मच वकास अब क्या हम लोग सुरू करें मैं ऐसा करता हूं कि थोड़ा मुझे समय दीजिए थोड़ा समय सेट हो जाओ मैं वालूम जो है आफ कर देता हूं ज्यादा सही रहेगा वालूम आफ कर दूंगा तो सही रहेगा ओके आप लोग को मेरी वाइस आ रही है अगर वाइस नहीं आ रहे हैं तो प्लीज बताईएगा ओके चलिए फिर हम सुरू करते हैं तो सबसे पहले दीबी पंजवानी जी आपका जो क्वेशन है सर मेरा डॉग खुद की पौटी खा रहा है यह बहुत चल्दी में इसके बारे में वीडियो बनानी जा रहा हूं कि अगर डॉग जो हो खुद की पौटी खाता है तो क्या कारण हो सकता है अभी आप इतना बान के चलिए कि तीन चार पॉइंट मोटे मोटे तोर पे आप यह बान के चलिए कि अगर आपका डॉग जो है उसका पेट अगर प्रॉपरली भारा नहीं है फुल नहीं है तो वह पौटी जो है खाएगा विकॉज उसको हंगर लगेंगे तो वह देनेश नहीं है कि डॉग इस समय टीडिंग फेस में 2 jeеж से चीस कोई ह Чीज ऐना उनको उनको चाहिए और उनको अगर उनको कोई trader को वी सब्सक्रता है तो वह दो हिस कोई प्लता था एक गार दो तो कोई उलर कषिब करने को झारते है इसदाहरा कार मंदों नहीं पूर सो वinflे करते ह तो यह भी आपको पॉइंट ओड करना है कि क्या आपके डॉग में कुछ नेचुरल डेफिसेंसी विटेमिन्स और मेंजल्स की तो नहीं है अगर आप प्रॉपर डॉपर फूड अच्छा नहीं दे रहे हैं तो भी यह कारण हो सकता है कि उसको इस तरह की हाबिट्स जाब अगर आपके डॉपर के टॉपर की जिए आप उसको प्रॉपर डिवाम कीजिए अप उसको अच्छा खासा समय दीजिए उसको प्रॉपर फूड दीजिए स्टार्टिंग से तीन से छे मैने में आपको ज्यादा करनी है अब मैं आपको सहले डिकमेंट करूगा कि आप फूड की क्वालिटी को थोड़ा तोड़ा करके कई बार दीजिए ओके इससे आपको कई बार फैदा मिलेगा इससे और आप अपने dog के food में fiber diet को एड़ कीजिए मैं कई बार बताया हूं इससे पहले बिजो मैं online आया था तो मैंने बताया था कि अगर आप fiber diet करेंगे अपने dog के food में तो वो उसको fullness का एषास होगा कि उसका पेट बड़ा हुआ है तो जैसे कि फाइवर डाइट में मल्टी ग्रेर रोटी में रिकेमेंट करता हूँ आप गेहूं की रोटी मत दीजिए आप ज्वार बाजरे की रोटी खिलाए उसको उसमें फाइवर्स ज्यादा होते हैं इसलिए उसको फुल्लेस की फिलिंग इसके लाव आपको देने के जड़ोत नहीं है यह सब चीज़ें आप इसको ध्यान वरको भी तो बहुत सारी चीज़ें जो हैबिट्स है वह आपके कंट्रोल हो जाएगी और उसको दिन वेट कर लिजिए मैं आपको पुरा डिटेल में एक वीडियो बना रहा हूँ आप उ करते हूं और यह अपको जो कुश्चन है कि मेटिंक के टाइम एक लॉक्स भी में में एक मेरे कस्टमर है अभी जी जी ओ तीन चार दिन से काफी परेसान थे मेटिंग को लेके तो सी मेटिंग जो है डॉग में आप आयोट रिकमेंट के एलीट जरूर कराए कीजिए वन टा पाएगा तब भी प्रॉब्लम आएगी तो प्रॉपर मेटिंग नहीं हो पाएगी इसलिए अगर आप आप आपको करवाते हैं तो डेफिनेटली चांसेज आप प्रिमेंसी जो है वह ज्यादा बढ़ जाते हैं वकास सर मेरा डॉग बहुत डरता है लोगों से वकास यूसुब जी आपका जो क्वेश्चन है कि आपका डॉग अगर बहुत लोगों से डरता है इसका सबसे पहला कारण होगा कि आप अपने डॉग को सुसलाइज नहीं किये हैं तो नेचरल से बात हो डरेगा तो पहले तो आप उसको सुसलाइज सिंग की ट्रेणिंग दीजिए आप अपने डॉग को बाहर ले जाएए जहां पर आपके लेरवाई लोकैल्टी में और अगर डॉग है उनके साथ सुसलाइज कराईए धीमेदी में जितना वह सुसलाइज होगा उतना ही उसकी जो फियर फिलिंग है जाएगे ठीक है चेकर चीज क्या है कि आपको उसको प्रॉपलली ट्रेंग करना है ट्रेनिग इस आल्सो वरी वरी इंपोर्टें तो अगर आप प्रॉपली उसको ट्रेंग करते हैं प्रॉपली सुसलाइज करते हैं तो नेचर वसी बात है आपके डॉग में यह जो फियर है वो खतम हो जाएगी ओके उसके बाद फिन डॉक्टर चित्रा वाशनुवी जी हलो आई है लाफ फोर यह ओल्ड ही इस लिटल प्लंब करना डॉक्टर चित्रा जी अगर आपका डॉग ओबेईज है तो आउड रेक्मेंट कि फर्स्ट आप अपना आइडियल बॉड़ी चार्ट अपना देख लिजिए कितने मंत पर लेबर और का क्या वेट होता है मैं बॉड़ी बना रहा हूं और आप मुझे इंडिविजरी मैसेज किजिए मेरा वाटसम नमबर लिख लिजिए 8874829298 आप इस नमबर पर मुझे आप परसनल लिए पर डॉग की पिक्चर भी अगर थोड़ा सा भी वेस्टी है तो अगर प्रॉपली उसको एक्साइज कराएंगे और अपना अभी जो करेंट्ली फूट दे रहे हैं उसमें अगर माइनस अगर आप रेस्टिक्टिव डाइट कर देंगे तो फिर आपका डॉग कंट्रोल में हो जाएगा तो प्लीज आ साही जी मैंने अभी जस्ट उपर बताया है इसकी जो कॉवन कॉजस होते हैं आप उसे साब से आप आप कर लीजिए इसके बाद भी अगर नहीं ठीक हुरा है तो प्लीज आप मुझे परसली मेसेज किये ज़िए फांड आट समस्टिंग बेटर सेलुशन ओके जट साजी जड़ो है सर मेरे पास रॉट्विलर है किया आप मुझे बता सकते हैं कि मैं अपने डॉट की डाइट में क्या करों 17 मेने का है सी अगर आपके पास डॉट है तो प्लीज रिमेंबर को अगर आप फूड में दीजिए उसको 18 मंद के बार एडल फूड दीजिए ठीक है अगर आप होम फूड रखे हुए तो मैंने डाइट में डीटेल बता हुआ है कि होम फूड में क्या चीज जरूरी है क्या चीज नहीं जरूरी है तो आप उसे साथ से भी जो है आप अपर डाइट में चेंजिस कर सकते हैं अगर तब भी आप वो कन्फूजन हो रहे है कि क्या खिलाना चाहिए क्या ने खिलाना चाहिए तो आई उट्रेट्मिट के आप मुझा पार्सली मैसेज कीजिए अप मेरे नंबर पर मैं फिर से रिपीट करता हूं मेरे डिस्क्रिप्शन मेरे नंबर दिया हुआ है आप वहां पर नंबर लेके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं ठीक है डावलेट सेवन फोर एट टू नाइन टू नाइन इट में है नंबर है आप प्लीज उस पे जो है मैसेज कीजिएगा ठीक है और नेक्स्ट जी है परवेश पाल सर्मा जी राम राम सर्जी राम परवेश जी आप पहले भी मेरे साथ लाइव रहे हैं आपका जो टैग है राम राम सर्जी तो उससे मुझे याद आगी थैंक्यू सो मच अमेरिकन बुली डॉट की फुल ग्रोथ कब होती है परवेश जी बस हमें कुछ समय दे दीजिए मैं आपको पूरी डायट चार्ट पिटबुल टेरियर की बना रहा हूं और पूरी डायट चार्ट अपलोड हो जाएगी तो मैं उसमें पूरे डेटेल में बता रहा हूं तो आप वहां से देख सकते हैं अगर आपको प्रॉलम हो रही हो तो प्लीज आप परसले मुझे कॉंटेट कीजिए फिर हम लोग करते हैं ठीक है बस एक से दो दिन आप वेट कर लिजिए मैं आपको डायट चार्ट पर अपलोड कर दूँगा डिटेल में बता हूं कि पर पिटबुल की डायट चार्ट का हो रही है फ्लीज को सजेस्ट करें कमरे सोनी जी देखिए फ्लीज बहुत बहुत क्रिटिकल एक्टो परासाइट होता है अगर यह प्रॉपरली कंट्रोल ही हो रहा है तो यह बहुत बहुत डेंजरस है अलार्बिक सिचेशन मन सकती है आपके डाग में आप प्लीज मुझे करेंटली बताईए कि क्या क्या आप जो है उसको टीट्मेंट दिये हैं आपने इस्प्रे यूज किया है कि आपने इंजक्टिबल्स यूज किये हैं या आप वेट को दिखाया है तो वेट ने आपको क्या सिजिस्ट किया है और कितनी दिन तक आपने कोर्स चिराया है पु अच्छी तरह से समझने का मफ़ा दीए ओके फ्लीज इसका इसका सलूशन बहुत जरूरी है और आपको इस चीज सभी को मैं बता दूँ कि जितने भी अपना पाराइट साइट है जैसे कि अगर टिक्स हो गया फ्लीज हो गया माइक्स हो गया ठीक है यह सब जो है वो काफी र कर सके या प्रिवेंशन कर सके ठीक है एंटिटिक वैक्सिन जो है वो हो सकता है कि साल बर में आ जाये मार्केट में लॉंच हो जाये बट अंटिल देन अभी तक जो थेरपी है वही हम यूज कर सकते हैं इसमें इस्प्रे हैं इंजेटिबल से सैंबू के फॉर्म में है इंडिया में अगर कोई बाहर से पर्चेस कर सकता है तो प्लीज हमको बताएं मैं आपको उसका लिंक बेज दूंगा आप उसको लीजिए वह अच्छा है वह पांचे मिने तक आपको अच्छा तेरपी दे देगा ओक्या अकास अगरवाल जी सर जर्मन सेफ़र डॉक को पं दूंगी है कि डॉक के डाइजेस्टियू सिस्टम में इंजाइम इनको डाइजेस्ट करने के लिए काफी कम है तो अगर हम इनको रॉजटेबल दे देंगे तो इनको डाइजेशन की प्रॉब्लम होगी गैस बैटरियल फर्मेंटेशन होगा गैस बनेगी बलोट हो उनको यह दिक्कते खतर हो जाएगी तो और वो इनका डाइजिशन भी काफी हो जाएगा तो आप वाइल करके दीजिए पंकिन को भी बॉइल करके प्लीज जाएगा प्लीज जू आप जो है वो डिसकरेंट बनाइज हो जाएगा तो आप चलिए लेक्स्ट की तरफ चलते हैं तो पंकिन की मैंने मैंने बता दिया कि आप इसको वाइल कर जीए वाइल करके आपको सुछ लाइए ठीक है क्वाणिटी ज्यादा मत रखेगा पचार से सो ग्राम सफिशेंट है पपी के लिए अगर आपका डॉक यह वह 12-15 मेनी से उपर हो गया है तो आप उसको 150-100 ग्राम दे सकते हैं इसे आदा नहीं और वह भी डेली नहीं देना है अल्टिनेटे पर आप दे सकते हैं ठीक है गौरो जी गुड आफ्टरनून सर मेरे पास जीए फीमेल है वह फर्स हीट पर आई आके छे ने बाद महीने बाद हीट पर नहीं आई डिवार्मिंग कर रखी है सी ड वह जैंग वह भी दॉपर हो गया है तो मोस्ट में उसमें हीट साल भर में एक ही वार रहा है। को जैसे से एज मढ़ती है मैं सिर्फ से हीट कर दिएशन भी काम अने लगता है मतलब कि कर नहीं आये लंबे दुशन की बाइब आएगे अगर आपको डॉपर दॉपर नहीं खिलाते हैं नूट्रीन की डेफिसेंसी होगी तब भी हीट देले हो सकती है तो प्रॉपर उसकी फीडिंग कराईए अच्छे न्यूटिन दीजिए प्रॉपर एक्ससाइज करवाईए डेफिनिटली वह हीट में आएगा अब नेक्स कुर्शन की तरब बढ़ते हैं रूपा जी प्लीज प्राइज मुसे मत पूछिए बिकॉज मैं डॉक्टर हूँ और आपको प्राइज जो है वह ब्रीडर लेवल पर बहुत वैरी करता है काई डॉग जो है वह बहुत कम है जिसे कि लेवर डॉर का बेसिक प्राइज बताए तो चारपाँजार में लेवर मि जाहिए तो यह इनके प्राइज बढ़ जाता है यह 15-20,000 तक जा सकते हैं आपने नेर्भाइ लोकालिटी में अच्छे बीडर को संपर कीजिए वहां आपको बीडर अच्छे मिल जाएंगे तो आप वहां से प्राइज बार्गेनिंग करके ले सकते हैं ओके नियती यहां अगर वह जैकेट नहीं पहन रहा है तो फिर उसको ठोल हो सहएगी तो आई उडर्गेंट कि आप उसको जैकेट पनाने के ट्रेंश दीए ठीक हैं! सब्सक्राइच्छा इनके पहां चाहएं तो आप उसे बाते मत कीजिए उसको खाना मत दीजिए आप उसके इंटरै पहल लेगा ऐसा नहीं है आप उनको प्रॉपली ट्रेंड कीजिए जैकेट बहुत जुनुरी है थडी में और अगर आप उनको नहीं वेर कर आऊगे तो फिन कोल्ड हो जाएगा थीक है प्लीज डू दैट इसके बाद फिर राहुल मातुर जी आप तो मेरे गुरूप में एड़ेड है और काफी दीन से है थांकी सो मज इस कोशन का एंसर यह है कि मैं पिछली बार भी जो मैं आया था तो मैंने आपको दिया था कि देखिए जो बॉइल होता है बहुत लोगों ने उससे पूछा है मे मैंने इसका एंसर दिया हुआ है इसमें क्या है देखिए इसमें दो तरीक है अगर हम पॉइंट करते हैं अगर हम डॉक को लेके चलते हैं कि वह गोल्फ है वह मतलब की फॉरेस्ट में रहे हैं वहां से इवॉल्फ की है और वहां पे कच्छा अंडा कई लोग कच्छा अगर दो तीन चीज़ें है आप उनको दिमाग बख लीजिए उसके बाद आपको डिसेजन है आफ्टर आल आपको डिसाइड करना है कि आपको गोल्फ को अगर आप देंगे तो आपको एक फायदा मिलेगा कि आपको डॉक में जो एक से जो गान्टेमिनेशन होता है जो प अगर आप रॉफूट देते हैं तो कंटेमिनेशन इकोलाई सर्वनला का सचे जादा होता है इसलिए अगर आप लेंगे लगाता तो फिर उसको कंटेमिनेशन इंफेक्शन के चांसर बढ़ जाएगे और सेकेंड इंपॉर्टन चीज है कि रॉएग में एक प्रोटीन होता है और अगर यह प्रोटीन अगर आप देते हो गए तो हाला कि एक अंडे में काफी कम होता है तो एक अंडे में असर नहीं आएगा अगर आप जो है बॉइल रॉट दे रहे हैं तो नेचर सी बात है आपको उसको आने वाले समय में उसको प्रॉलम आईगी और आप प्रॉल होने लगे हैं प्रॉलम साने लगते हैं लॉंग रॉन में एक दू दिन महीने वर में असा नहीं दिखेगा तो प्लीज आप ऐसा मत कीजिए और अगर आप इसको बे रहे हैं तो आपको आपका डिसीजिजन है मगर मेरा आपको यह बता हुआ जो इतिकली पॉस्बिल है जो कर सकते हैं जो प्रोटीन होता है लोग कहांगे बॉइल करने बाद प्रोटीन जल जाता है है तो फिर क्या मतल़्य हुआ है हमें तो अगर आप दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको आपको जो कुष्चन है कि रूस फोकस स्टार्टर के बारे बता यहे चाए इस तरह का पूर्टर में जाने से पहले उसको अचने संस्टाइज करना जरूरी है कि इसलिए इसलिए क्या एकरते हैं इंपॉर्टिंट कंपनी जो है इन फैक्ट यू कैंसे कि जितने ही पेट फूर कंपनी है उस समय स्टार्ट फूर बहती है इस्टार्ट फूर में जो न्यूटिन का जो कंबिनेशन होता है वह बहुत ही डाइस्टिम्स होते हैं जारा प्रॉब्लम ना क्रेड करें पपी में वह अगर कोई भी फूर हम खाते ह इसलिए जितनी भी कंपनिया है वह स्टार्ट फूर इसलिए बनाती है कि आपको डॉग उसमें अड्जेस्ट हो जाए तो इसलिए यह जो फूर होते हैं यह फूर में नूटिन्स इसलिए डाइस्टबल फॉर्म में बना जाते हैं जिससे कम कंस्टिपेशन हो कम लूज आफटार्स शोन्में में आजरें उससे वह अज्जेस्टी रहें थ्यों रहे बात दूर्स फूकस की त्रीlvania का टॉर्स किया है एक अजरा इंडियन ने डीन कंपनी यह बहुत ब़मदेश्य चेन है और इनके पास काफी रहा चिकेंस बहतबूर मातरा में यह उसलिए उन जो है as inνα एच्छा comever स्टॉर्भर है सब्सक्राइब ने वर काफी ऐच्छे किंगक्स भी है नेगटीव फिडबेक में आप खिला रहे हैं तो अग्र मेरे फेलाइब वन्यर की होगई हैं European पर नहीं आई है डिवार भी भूगई है देखिए राहुल जी लेवरड़ का जो एडल्ट एज होती है ठीक है वो 14-15 मंस के बाद एडल्ट होते हैं ठीक है कभी-कभी जो है वो हीट में जल्ली आयाते हैं कभी-कभी वो 14-15 मंस की हिट पर आते हैं तो ऐसा वरी होने की बात है अपने मुझे मुझे में मैसेज भी किया था सहाब डॉक्टन ने कुछ इंजक्शन भी रिकमें्ट किया था आपके डॉक्ट को तो मैंने यही रिप्लाय किया था कि आप अभी फिलाल ना वरी मत कीई है एक साल की होगे लगा हीट मेरे तो कोई वरी की बात नहीं है तो अभी फिलाला तीन चाहर मेंजे तक आप बिल्कुल कोई परशान नहीं प्लीजिए बस और मेरी टॉश में रहिए प्लीज थैंक्यो राहुल जी के बाद है कमल किशोर जी नमस्कार सर मेरा लैबड़ार मेल है एक साल है वह बहुत सांथ है इवन अजनभी को भी गगर में देखकर रियक नहीं करता है यह कोशन मतलब की खासकर लैबड़ार लवर्स के लिए सबसे वरीग इशू है बिकाज मोस्ट अब लैबड़ार का यही काम है और यह बहुत भी ऐसे पैट ओनर हम नहीं चाहेंगे कि मिया डॉशाई लोग बिल्कुल किसी पर रियक्ट ना करे क्या मतलब है कुटा पालने का अगर हम घर में हैं और कोई भी इस्टेंजर आ गया और वो उसको बार्ग नहीं किया इवन दो तिन दी पहले मुझे क्लाइट ने फोन किया था उन्होंने बोला मुझे कि सब मेरे पास लैबड़ार है और मैं उसको घर में रखके गया और कि में चोर आया और चोरी करके चला गया और सांदरे कुछ भीन हो Yeti जॉओ धवियरं 750मख की वहलेएं अब मैं इस पिस्फे क्या बोलो अब कि इसमें तो यह कैसकते है कि नेखिए 910 पहला तो परिक कई लेड़ोडोर ऐसे होते हैं जो जनेटिक परफाल इनकी ऐसी है कि इतना इंगो ट्रेन कर दो ये रहेंगे डोसाइली बहुत लवी रहेंगे कभी भी ज्यादा एक्टिव नहीं होगे ज्यादा बार्क नहीं करें सेकंड अगर हम तुछ देखें तो हम ऐसे डॉक को फिजिकली ट्रें करें उनको कमान ट्रेंडीम करें अगर हम देखें तो हमारे अर्मी जो डॉक्स होते हैं उसमें भी लेड़ोडोंट लिये जाते हैं कि अच्छा सफ़र है और बांब को जल्दी पता कर लेंटे कहां में हो तो अच्छे स्नफर है और अच्छा बार्ट भी करते हैं बट ऐसा नहीं को उनको नेचुरल है वो बार कर रहे हैं उनको ट्रेन किया गया है तो एक गार ट्रेनिंग होती है गार ट्रेनिंग बहुत चरूरी है और I would recommend to each and every dog owner कि आप पने डॉग को गार ट्रेनिंग जरू करव पाएंगे उनको ये ऐसास हो कि गार का मतलब क्या होता है उनको ये याद राएक कि गार का मतलब क्या होता है मतलब हम नहीं है। इसका मतलब घर की प्रोड़क्षन आपके जिन्दे है तो ये गार की ट्रेनिंग आप जरूर कराइए I would recommend कि जो अच्छे ट्रेनन है आपकी सम्पर कीजिए और ड़ा, ट्रेınaग की टिप्स जरूर लीजिए यह बहुत जलूरी की और आपको कुछ टिप्स दूंगा वी։ की लर्निंग कैसे का रहा है और कbak बार्क नहीं कर था है तो प्लीज मेरे अरश्च की साथ चलते हैं राहुल मातुर जी सॉरी विने चोहां जी क्वेश्चन है सर क्या 60 डेज के जर्मन सेफ़र्ड पपी को रात में दही और राइस दे सकते हैं डाप पूर डाल के साथ देखिए 60 डेज के पपी में जो राइस होता है आप मार के चलिए राइस इसली डाइस्टिबल कैलोवीज मिलती है ऐसे इसली डाइस्टिबल फूड है आप राइस को दे सकते हैं नहीं थोड़ा काम रखेगा आयू डिकमेड के आप चास दीजिए उसको पानी में फ्रेट के दिजिए तो मिक्स कराणी तो उसको द्यों करके चांस प्रूखिए तो आप चाहस पार में पराव्र कंसे के चांस बीजिए तो आप चाहूलि उसकोगो दीजिए ने बेटर रहेगा और उसके बाद फिल रही बात तो गाइडलाइन्स में अभी फिलाल करेंट्ली गवर्वर्मेंट आफ इंडिया ने जाया है वह ब्रीडिंग की गाइडलाइन्स नोटिफिकेशन जारी कि आप ब्रीडर क्योंकि बहुत ज़रा ब्रीडिंग बहुत ही रैंपन तरीके से एंडिया में फैल रहा है और इस कारेंसे लोग बिसको प्रौफिटेबर बिस गृग प्रौट के कि यहां जॉगे निर बहुत खड़ाब रहेगी वह बहुत दूबले पते रहते हैं प्रापर रेगुलरी डिवांब नहीं कराते हैं अपने डॉक्स को वैक्सिनेशन नहीं कराते हैं और जूड़ बोलते हैं आपको पपी जो है तीन मेने के चाहिए और वह डो मैने का आर पंदरा या फिर्टालीस दिन का भी नहीं हुआ है तीन मेने का पपी है आपको दे देगे और आप कहोगे की वैसिशन हुए डिवार्मी को ही है कह देते हाँ तो इसलिए की सभी ब्रीडर के मत जाहिए थोड़ा पैसा बचाने के चक्करने के चलो मुझे 3-4-5,000 में ही पपी मिल रहा है ले रहे हैं आपको यह नहीं पता है कि 4-5,000 में अगर वो दे रहा है तो इसका मतलब वो कोई केर नहीं की हुए उसको तो I would recommend कि आप किसी भी बीडर के पास डॉक को परजेज मत कीजा किए आप अच् हम constitution की बात करें अपने समीदान की तो हम liberty में जीते हैं हम अपने साब सब कुछ कर सकते हैं पडोसी वाला परिशार हो रहा है तो फिलाल इसकी तो guidelines नहीं है एलिए हम मैं अगर को ऐसे guidelines होती है तो मैं आपको जरूरू बता होगा तो प्लीज देखिए कि कहीं उसका ज़्यादा amount पे दो नहीं खा गया है तो अगर ज़्यादा amount पे खा गया हो तो इसके neck में फास सकता है इसो फेकर सकता है और यह बहुत अलार्मी हो जाएगा अगर अगर ऐसी समश्या हो रही है तो आप जल्दी से जल्दी अपने वेट करना पड़ सकता है तो प्लीज आउट रेक्मेंट कि आप पुरंथ जाएए अपने वेट को करण कीजिए दिखाई हो तो ठीक है गौरब कुमार सर्माजी सर 6.5 month lap puppy की hind leg strong करने के लिए tips दीजिए गौरब जी hind legs को strong करने की tips सी अगर हम आपको technically बताएं hind leg अगर strong करेंगे तो four limb हमारा weak हो जाएगा अगर हम four limb हमारा weak हो जाएगा hind leg strong हो जाएगा तो limping की problem आजाएगा इसलिए हम as a weight आपको recommend करते हैं कि केवल hind leg नहीं आप four limb, hind limb चारो पैर का proper balance लेके development कराईए तो uniform growth, uniform development अगर drop का होगा तो वो strong होगा हाई limb की growth अगर है strongest की बात कर रहे हैं तो I would recommend कि आप उसको अच्छी exercise कराईए अच्छा food दीजिए ठीक है और इसके लावा भी अगर वो proper develop नहीं हो रहा है तो I would recommend कि आप उसमें कुछ supplements add कर सकते हैं body weight को gain करने का bone building यह ठीक है जैसे wafer bone builder है फिर bulimax का supplements है आप इसको add कर सकते हैं और यह तभी कर सकते हैं जो आपको लगे कि आपके dog की bone growth प्राफर नहीं हो रही है और वो अभी adult नहीं हुआ है ठीक है गरीमा जी dog को dog की दोस्ती बागी dog कैसे करा हूँ ओके अब क्वेश्चन है कि dog को दोस्ती कैसे करा हूँ उसे dog से c एक अच्छा solution यह है कि आप पहले अपने लोकाल्टी में देख लिए कि कितने लोगों के पार dog है आप आपके dog की age क्या है आप यही पहले अगर आपका dog पपी स्टेज में है तो आप पपी स्टेज वाले ओनर के साथ ही भूविया पर पपी को लेए दो चार दिर इसे घुमाईए उनको एक्रिमटाइज करवाईए ठीक है अगर आप बड़े dog के साथ चोटे puppy को कराएगे तो बड़ा dog करेगा पपी पे और इससे पपी डर जाएगा ठीक है तो कभी भी मैं रिक्मेंट करता हूं कि आप के पास अगर पपी है तो आप पपी के साथ ही सोसलाइज कराईए एडर डॉक के साथ मत कराई इस स्टार्टिंग वे जब पपी जया वो पपी के साथ प्रॉपर्ली सोसलाइज हो जाएगा तब उसक प्लेग्राउंड में उपस्चित होते हैं अपने डॉक को लेके तो इससे उनका सोसलाइजन भी बढ़ता है प्लस उनकी डॉक का बढ़ता है तो इस तरह से आप भी कमूटी बना सकते हो अपने सिटी में लोकालिटी में और उनका वाटसेप गुरूप बना लीजिए फेस की कंट्रोल होगी और भी अच्छा वैल भी हैवियर वैल मेरे डॉक मैंने बनेगा अरिकेस पटेल जी आपका कॉश्चन है आई हम नेवर हैड राट विलर इस फर्स्टाइम डॉक होनर है अगर फर्स्टाइम डॉक होनर है तो आप पहले दोसाइल बीट पुझे यसे की ल हो जाएगा तो फर्स्टाइम डॉक होनर के लिए मैं रिक्मेंड करता हूँ कि आप ले सकते हैं ऐसा कुछ हाड एंफास नहीं कि बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा इसको लेने के लिए क्योंकि कई वाल लोग डॉक जाते हैं कि पहुत जार्स होता है ऐसा नहीं है ब मेरे सिक्षी डेंस की फिमेल जी है जाड़ा खेलती नहीं है वह पहले जैसी अभी वह ज़्यादा सोती ही रहती है देखिए 60 days बहुत ही delicate age है अभी दो मेने का puppy हुआ है तो आप मान के चलिए कि जिसे human babies होते हैं 2-3-4 मेने तक बहुत सोते हैं ऐसे dogs भी होते हैं ऐसा नहीं है but dogs जो है कम सोते हैं compared to human babies दो बहुत है ज्यादा active नहीं है सो रहा है तो उसको डिस्टर मत किजिए अपने आप ही को उसको body form में आने दिए आप बस इतना धार नखिए कि वह प्रॉपर्ली उसको diet मिल रही है उसको loose motion पॉस्टिपेशन नहीं हो रहा है ठीक है उसकी डिवार्मिंग रेगुलर है वैक्सेशन रेगुलर है इस पे अपना ध्यान दीजिए उसको एक अच्छा वाइटर समय दीजिए दीवेदे में आपने आप ही वो देखेगा तीन मेने के यहीं में आते आते हो बहुत स्टार्टिंग में अगर एक मंद का GSD है तो में भी अराओं टू केजी तक है तो मोडर सफिशन वेट में भी कई वेरियेशन है जनेटिक प्रफाइल भी मैटर करता है जनेटिक का और उस हिसाब से वेट कम हो जागा भी हो सकता है इसलिए एक रेंज होती है अगर 2-3 किलो समय रहता है इसमें डॉक की दूरत बहुती तेजी से बढ़ती है इसलिए आपको एक मैने के पपी से लेके 6 मैने तक खाफी जादा ध्यान दे रहा है आपको उसको न्यूट्रिंट लेवल एक्सराइज लेवल सबसे इंपोर्टन है अगर आप अपने पपी को एक मैने से 6 अच्छा खासा धान दे देते हैं उसकी प्रॉपर न्यूट्रिशन है उसको प्रॉपर एक्सराइज मिल रही है डिवार्णि रेगुलर है वेक्सिंश रेगुलर है तो आपको डेफिनेटली आपको आगे चलके ज्यादा मेर्क नहीं मरें पड़ीगी ऑके उसके बाद पि सब्सक्राइज का जीएजडी है हेर फार डेंडर फोड़ा है सम पिंपल टाइब और नोज गुराइन अरिया में देखिए यह कोशन का प्रॉपर डेंडर पीचिंग और रेडनेस हो रही है तो इसके कई डिटेल अनलेसी जरूपर नहीं आ सकते हैं तो अब मैं आपको रि पेड़ी है कोई सेम्फू यूज कर रहे हैं कोई सप्लिमेंट कर रहे हैं कोई ट्रीटमेंट आपने किया है आपके वेट के द्वारा पूरी डिटेल में उज़े बताईए फिल्म में हम इसको बारे में थौरली स्टडी करेंगे आपकी प्रॉपर पेसे स्टडी होगी उस प्रिमयम गुरूप है और एक नॉन प्रिम है, नॉन प्रिमम है आपको कोई पेमेंट नहीं देनी है, फ्री गुरूप है आप उसमें और लोगों को साथ जोड सकते हैं, वाटसप पे बार उसमें मेरा जो रिस्पॉंस रहेगा, वो मैनर सा रहेगा, विबस काफी यादा मेस जाते हैं तो मैं साथ समय ने दे पाओ अगर आप प्रीमियम गूट में रहते हैं तो वह बहुत हलका से प्रेमेंट फी है 250 रुपए आपको महिने में देना है और आप पुरे महिने तक कंसर्टिशन देने से करवा सकते हैं 500 रुपए में मेंबर्सिक्वी है अगर आप जो है सालवार के जूरते हैं तो उसमें भी रिवेट है आपको 50 रुपए और काम हो जाएंगे तो आप 200 रुपए परमन के इसाथ से ले सकते हैं तो अगर आपको प्रीमियम मेंबर्सिक्व चाहिए तो बहुत ही कम फीस है और अगर आपके पार डॉप है तो यह आपको मेरे से जूनने का एक अच्छा मौका मिलेगा मैं आपका एज फैमिली डॉप्टर हो जाओंगा बहले मैं दूर हूँ बढ़ बहुत सारी चीज़े आजकर दूर होने पर भी आपको घर पर मिल जाएगी आपको बस के वल इंजेक्शन लगवाने और आपको आपको डॉप्टर में इमर्जनसी में आपको वेट के पास भी जाना पड़ेगा इसके लावा सब केर तो मेरे स बन चुके हैं और वो लगातार बढ़ रहे हैं तो आप भी इस चीज़ को ले सकते हैं तो प्लीज अगर आपको मेरे प्रीमियम गूर्प से जुनना है तो प्लीज मुझे वाटसप कीजिए मैं आपको प्रीमियम गूर्प में एड कर दूंगा और आप ऐस फैमिली हम ऐसा लाइटाम जुड़े रहेंगे ओके चलिए नेक्स कुर्शन पूछते हैं यस यादो जी मेरी सत्रा मेंने की ओर्ड फीमेल जी लास्ट टाइम 3.5 मत पहले सेकेंड हीट पर आई थी और अब दो दिल से उसके ब्लड आ रहा है सर क्या यह कंफर्म थर्ड हीट है पर 3.5 मन्स में मैं लास्ट टाइम 3.5 मन्स पहले सकेंड हीट पर आई थी और अब दो दिन से उसके प्लड आ रहा है सर क्या कंफर्म थर्ड है परसा 3.5 मन्स में सी मैंने जैसे आपका पहले बताया कि कई सारे डॉब्स में जो है अरली हीट आ याती है कई लोग कई डॉब्स में लेट सार्मेंटर करवाएंगे तो साथ प्रेजरा नहीं हूँए तो आप प्लीज याद राखें कि हीट में है और ब्लीडिम सुहल है ओ जब बंड की UnterTS का मोचलर इसका प्यंलो टाइब का हो जाए या लाइट पिंकीस होजाए और बहुत कम कंपम क्वानिटिन में दिख है अगर आप लेना चाहते हो तो फिर अगर आप प्रॉपली समय दिया सकते हो उसको उसको प्रॉपल ट्रें कर सकते हो ताप लेंगे लिजेंग लिजेंगा तो मैं रिखमेंट करता हूं सब्सक्राइब करता हूं कि आप अपने डॉपल को अगर नौन विज डाइट पर रखना चाहते हैं तो आई रिकमेंट कि एक चार मेने मिनमम रहे चार मेने इवन जो सबसे स्टैंडर्ड जो टाइम है अगर आप जो आप उसको सेंसिटाइज कर सकते हैं और वह भी कॉंटिटी जादा ने रहेगी और वह भी रहा आपको बॉयल ले रहा है तो बॉयल चिकन दीजिए आप उसको बहुत जादा काट लीजिए माइन पीस में उसका सूप बना लिजिए शूप की फार्म में स्ट सार्टिंग वे बहुता हैं वह 50-100 ग्राम अमशंकर अल्टर दे सकते हैं फिलार निपीस में चिकन बाराल पकी मिटी खाता है इसके बारे में इसके बार में स्टार्टिंग में बता हुआ है आप आप जो वीडियो खत्म हुजाएगे तो फस्त में देखीगा तो मैंने इसके बता हुआ है और वैसे इसके बारे में एक डिटेल वीडियो भी बनाना हूं तो आपको उसका सलुसिम बिल जाएगा सचीन राओ जी मेरे एक साल के लेवरा की ग्रोथ रूप गई है क्या क्या जाने कि आपके लेवरा की रूप लिए आप ने हाइट उसका मेंजर किया आप पूरा फूर प्लान इटेल इंटेल इन बताएगे ठीक है पूरा फूर्ब बताएंगे आप तो फिर उसके बारे में पूरा फूर्ड प्लान आपके लाइए उसको एक्सराइज लेवल कितना है उसको यह भी बताएए ठीक है आप मुझे परसनल नंबर पर यहां मत कीजिए कई लोग कोशन पूच रहे हैं और मैं सब कोई नहीं नहीं देपार क्योंकि आपको आपको मेरे पर ट्रस्ट कीजिए और मेरे चैनल में भी साथ सब्सक्राइब कीजिए विकाश सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत इंप्पॉर्ट है मेरा सब्सक्रिप्शन से मेरी एनरजी और बढ़ेगी मुझे और मिनाच करने में में मुझा आएगा तो प्लीज दू धाट अ अरुन जी एलो संद मेरा GST मेल मेर्टिंग नहीं कर रहा क्या कुलों आपकी dog की age क्या है आरुण जी एज बताईए और उसके बाद आप क्या उसको खिलाते हैं प्रॉपर उसकी ट्रेनिंग होती ही क्या नहीं होती है उसका जो जो मेल करेक्टर है वह पूज़ा से डबला कि नहीं हुआ मुझे जाने की जिरुवत है तो अभी मैं आपको उसका solution दे पाऊगा ठीक है तो आप प्रॉपर पूरा फीड प्लान उसकी age, body weight, exercise level, devalming, exercise सब कुछ आप पूरा detail में मेरे Watson नमबर कीजिए ठीक है आप मेरे member से plan के भी जूट सकते हैं बहुत affordable है जैसे कि मैंने बताया हुआ है तो प्लीज जैसा अभी आप मेरे से संपर कीजिए पर हम बात करते हैं ओके अरुजी मीतिन पटेल जी आपको जो question है sir मेरे पास दो मेले का रॉच्विला मेल पपी है मेरे को उसका head और bone अच्छे से बढ़ा करना है मैं उसको इस्टर सी पर टैप और बेफर bone builder recommend किया है उसको bone so के लिए त्यार करना है अच्छा मेरे क्या से आप builder है राइट मितिन जी तो सी देखिए अगर bone का heavy कराना है तो यह भी बहुत जलूरी है ध्यान में रखना कि bone अगर heavy करा रहे हैं तो उसका जो body weight है और उसका जो exercise level है वो बढ़ना चाहिए अगर जितनी exercise आप कराओगे तभी calcium absorb करके निकल जाएगा और excess calcium नहीं होगा ठीक है तो अगर आपको bone heavy कराना है तो I would recommend कि आप पहले exercise frequency उसकी कैसी यह बताईए और पूरा detail में मुझे आप मुझे personally WhatsApp कीजिए फिर हम बात करते हैं कि आगर आपके dawn में क्या कमिया है उसका bone heavy कि नहीं है इज क्या है कितना समय हारे पास से उसके heavy करने का तो पूरा हम discuss करते हैं तो प्लीज आप मेरे premium membership से जुड़िए बहुत affordable है 200 रुपए अगर आप एक मेने का लिते हैं 200 रुपए अगर आप जो है annual membership लेते हैं तो या फिर six monthly membership तो प्लीज मेरे group से जुड़िए आ अगर हम बात कर रहे हैं तो इनका जो आफ्टर केर है वह ज्यादा नहीं है आप जैसा आप यह home food पे रह सकते हैं आसा नहीं है आपको क्या करना है आपको आपको नॉर्मल फूट मिले सकते हैं जैसे पीडिगरी का फूट आता है आप उसको खिला सकते हैं पीडिगरी फूट पे भी सस्टें कर सकता है आपका लेबरा ठीक है और home food mixed diet आपको मिल जाएगी बस आप एक काम कीजिएगा एक्साइज खुट कराईएगा एक्साइज अगर आप नहीं करभाओगे तो फिर प्रॉलम और बड़े लगे इसको ठीक है तो खर्चे की बात है तो खर्चा ज्यादा नहीं हाताया आप आप अफॉर्ड कर सकते हैं ठीक है मेरे ख्यास से अगर हम फूर्ड का ले ले और उसका एक्सेसरी ले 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 तो एक लेवर डॉक को महीने का खर्चा हाड़ी तीन जार रुपए से चार जार रुपए में हो जाएगा ठीक है इसे आदा नहीं आएगा अमिद भट जी सर चिकन फीट डॉक के लिए अच्छा है क्या अमिद भट जी चिकन फीट में आपको कॉंड्रो पॉटेटिव एजन्ट जिसे की कॉंड्राइटिं बुलकुसामी यह सब मिलते हैं चिकन फीट हम दे सकते हैं बट आयूट रिक्वेंट कि आप चिकन फीट अधर्वाइस उनकी गले में अटक भी सकता है कंस्टिमेशन भी हो सकता है बहुत साही दिक्कते आएगी ठीक है अकास looking great sir have a good day thank you so much homemade balance diet for GSD अरों जी बहुत लोगों ने डिमांड की है like you कि sir मैं नॉर्वेज या फूड पेट फूड पर नहीं रखना चाहता हूं पर डॉक्त हो तो हो में डाइट बताईए sir क्या अब बेस्ट में डॉक्त के लिए तो प्रीस कुछ दिर रुख जाएए okay मैं इसके लिए डिटेल में वीडियो बनाऊंगा विक्वास बहुत इमांड हो फूड की बहुत सारे जो जायन लोग है और जो इतने भी वेश्टरियन पीपल है वह बिलकुल भी डॉड फूड नहीं रखना चाहते हैं तो वह चाहत हुआ है कि नेहा कुमारी जी और प्रेस्किप्शन करता है अगर यह वेक्स फरस्ट आफ यह वेख्ट की आप एक कॉटन यह स्वाइब आता है आप जो है जो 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 जॉनसन का यह बढ़ाता है आप उसको लीजिए और उससे प्रोपर ली कीजिए ठीक है अगर उससे भी अगर नहीं आता है तो प्रीज आप मुझे वाटसथ कीजिए परसली में नंबर पर डबल एट सेवन फोर एट टू नाइट आइट आइट आपको मैं उस पर जो है उस ड्रॉप का ना बताता हूँ आप मेरे मेंबर से प्लान से भीजू सकती है बहुत अफोरडेबल है राजे जी राजे जी मैं कोशिस करता हूँ कि मैं आपा नॉलेज आपसे सेर करूँ विकास बहुत सारे वेटनरियर यह नॉलेज नहीं सेर करते हैं और मेरी ऐसी पॉलिसी नहीं है मैं चाहता हूँ कि लखने का जो तजरुबा होता है वह भी मुझे आपसे मिल रहा है तो आप आप आपसे लड़ने ही तो एक यह इंट्रक्टिक मोड है जिसमें आप भी लग करते हैं और दोनों लोग गुर करेंगे तो इसमें बुरा क्या है तो मैं कभी भी जो इसमें पीछे ही रटता लगे कि डॉक्तर को कम नॉलेज है डॉक्तर को पता रही है तो मेरा यही पुरा मेरा एफट रहता है कि मैं बहुत महत करूं और आपको एक बहतर एथिकल सलूशन नहीं थैंक्यू राजी जी जर्मन सेफट कैसा रहेगा सर कुछ ती देजिएगा जर्मन सेफट बहुत कर सकते हैं प्रॉपर उसको समय टाइम पर उसको खिला सकते हैं अच्छा फूद दे सकते हैं ठीक है तो आप अपने डॉप को अच्छी दा से रख सकते हैं इसके लावा ज्यादा प्रॉल्म जर्टिक की होती है वो हर डॉप में नहीं होती है इसकी प्रॉल्मन सेफट को ब प्लीज, ओके, चलिए नेक्स्ट कुश्ण की तरफ चलते हैं, जितेन प्रसाद मलीक जी, माई फोर मन लबड़ार इस नाट दूरी पॉर्टी आउटसाइड, इस दूरी इन वोग, सी जितेन जी, पॉर्टी आउटसाइड नहीं हो रही है, इसका मतलब है कि, एक मिल्याट, आपको मेरा पिक्चर दिख रहा है, ओके, जी, अलड़ी एक घंटे हो गया है, मुझे बोलते हुए, और भी बहुत लोगों की क्योरी पड़ी हुई है, तो, मेरा कला बैठ गया है, अलड़ी एक घंटा हो गया है, 52 मिनट्स हो चुके है, तो अगर आप लोग कह रहे हैं, तो मैं क्या, बंद करूँ, आप लोग के questions कम नहीं हो रहे हैं, तो, मुझे कितना प्यार देने के लिए, आप लोग के सवाल का जवाब, सवाल खतम नहीं हुए है, जवाब हाजिर होना चाहिए, तोड़ा समय लगता है, इस सब चीजों के लिए, ओके, फाइन, सच्छमीर, थैंके सो मच, मुझे लगा कि मेरा वीडियो नहीं आ रहा, विकास मरे स्कीन पर एक रोटेट डिवाइस का ओप्शन आ रहा है, जो जिसे लगए है कि सायथ में रोटेट ना हो रहा हूँ, इनिहाओ, मैं ऐसा करता हूँ, तोड़ा नीचे से चलता हूँ, नीचे से नहीं, कि पहले लोगों ने जो कुछन पूछा है, उसका जरूरी है, मैं तोड़ा जल्दी करता हूँ, सॉरी, मैं आपका थोड़ा बैट गया है, जिदेन जी आपका फोर मन का लेवरड़ा है, वो पॉटी आउटस्केट कर रहा है, ठीक है, अगर आपका लेवरड़ा पपी या कोई भी पपी अगर पॉटी आउटसाइड नहीं कर रहा है, घर में कर रहा है, तो इस बिकाउज आप लैक ओफ ट्रेनिंग, और कुछ नही आप प्रॉपर आपको ट्रेनिंग नहीं करा रहा है, अगर अभी छोटा है, आप फस्टाइम पैट हो नहीं है, तो आप पपी का डाइपर, जैसे बच्चों का डाइपर आता है, विसे डाइपर आता पपी का भी, आप घर में जब उसको रखिये तो डाइपर पराग रख करता है, उस टाइम को आप ध्यान में दखिये, तो उसी टाइम पे आप चाहिए, वहाँ पॉटी कराइए, और जैसे ही को कर लेता है, आप उसको तुरंद रिवार्ड दीजिए, बहुत ज़रूरी है, अगर आप रिवार्ड नहीं देंगे, तो डाग आपका लिक नहीं कर रिवार्ड ज़रूरी है, रिवार्ड विट ट्रेनिंग वो लर्निक, एक्वे टू लर्निक, तो प्लीज आप हमेशा रिवार्ड रेडी रखिए, और रिवार्ड में आपको जादा स्नेक्स भी देना है, जैसे कि बहुत साई डॉक बिस्किट्स आते हैं मार्केट में, व वाइल रखिए, फ्रेश एप्पिल रखिए, और जो भी नेचरो चीज़े हैं खाने के लिए, और जो रिकिमाइड़ है, चीज रखिए, चीज भी खिला सकते हैं, यह डॉक फूडी रखिए, जो उसको पसंद हो, तो उसको लगे कि मुझे कुछ मिल रहा है, तो इस तरह स से आप मैनेज कर सकते हैं, ओके, सक्षम चंदी जी, थाइंक यू, सक्षम, थाइंक यू सो मच, सोनु जी, सर लेवड़ार रेट्राइवर पपी को कैसे ट्रेड मिल पर एक्साइज कराना है आपको, तो ट्रेड मिल के, I don't think ये ट्रेड मिल पे जरूव था लेवड़ार की उसको naturally exercise कराईए, उसके hill पे training लेए, jump कराईए, treadmill की जरूवती ही नहीं है उसको, मेरे हिसाब से dog को treadmill की जरूवती ही नहीं है, उसके पास already इतने हारे काम है, आप उसको up slip में, hill slope पे लेए आए, वहां से उसको running कराईए, उपर चड़े नीचे उतरे, jumping कराईए उसकी, ठी इसी से काफी जादा उसको excited हो जाएगी, treadmill की जरूती ही नहीं है उसको, उसके बाद पिंद, जै सिंग डिलन जी आपको question है, Tibetan Mastiff की गर्मी में कैसे care करें, Tibetan Mastiff जो है, उसकी गर्मी में कैसे care करें, यह बहुत ही hairable होते हैं, और no doubt अगर ज्यादा गर्मी रहेगी तो इनको जो है, hyperthermia shock हो सकता है, ठीक है, इसलिए इनकी care करने के यह है, पहरी तो सबस्क्राइब चीज है कि environment control रहे है, temperature बहुत है, temperature उनका ज्यादा नहीं हो, पचीज से तीज दी के सरसे temperature रहे, इतने में उनको रखी है, ओके, और इसके अलावा जो है, उनको ज्यादा मतलब कि, exercise जलूरी ही है, और और इसके लावा जो उनको immunosupplement दीजिए, जैसे कि immunol आता है, vitamin C, vitamin E आता है, इसको आप दे सकते हैं, इसकिन की proper grooming कीजिए, क्योंकि इनकी बड़े-बड़े hairs होते हैं, तो यह चोली-चोली basic tips है, आप इसको दीजिए, और उनको proper nutrition दीजिए, जो इनको च अच्छा नहीं दीजिए, और पहली बाता है, और पहली बात तो क्या है, जो कि चाहिए, क्योंकि आपको मिल भी नहीं पाता है, इसलिए अगर आप होम-बेड फूट पे वेज़ फूट पर रखोगी, आप इसा नहीं कि वो जिंदा नहीं देगा, या फिर अच्छा नहीं देखेगा, बट जो हेवी मस्कर स्टक्चर आना चाहिए, जो चाह चोने होने चाहिए, बॉड़ी इदम माचो दिखे, वो आप वेज़ फूट पर नहीं कर सकते हो, तो आपको नौन विज़ फूट एडि करना पड़ेगा, अगर आप प्योर नौन विज़ फूट नहीं अभी सर्मा जी, what are the injection given to pregnant dog, any vaccines of a mother and pup? देखिए, pregnant dog के लिए मैंने बताया हुआ है कि उसको आप 7-in-1 जिसे combined vaccine कहते हैं, वो दिना बहुत जरूरी है और tetanus vaccine जरूरी है, ठीक है? तो tetanus vaccine जरूरी है, तो tetanus vaccine जरूरी है, 7-in-1 vaccine जरूरी है, ओके? ये दो चीज जरूरी है, ये दो चीज जरूर दीजिए, because puppy जब born होता है, तो सबसे पहले उसको दिक्कत रहती है, पार होगी, कहीं उसको पार बना होगा है, इसलिए अगर maternal antibodies रहेंगी, तो अलड़ी वो खूल से जरूरी है, और इससे उसको proper immunity मिल जाएगी, तो आप ये दो चीज तो जरूर दीज आप जूरियों को देखिए, आपको पूरा प्यार किल जाएगा, दीपर मिश्रा जी, my German suffer 9 month old not eating food properly since 3 days, only very less amount of food he eat, although he is active, दीपर मिश्रा जी, इसके बारे में detail study करना ज़रूरी है, because ये food origin का case है, और इससे proper मुझे इसकी detail चाहिए, तभी मैं उसका solution दे पाऊँगा, आप आप मेरे काम कीजिए, आप मेरे number पे message कीजिए, डबल एट सेवन फोर एट टू नाइन टू नाइन इट, इसके message कीजिए, आप मेरे premium membership plan पे चुड़िये, बहुत ही affordable plan है, दाई से रुपे पूरे महीने का आपको खर्चा है, ठीक है, आप हजारों बार question पूछिए, मैं उ रखी हुई है, 200-200 रुपे महीने की फीज कुछ नहीं है, अगर आप किसी भी veterinary के पाथ ले जाएंगे, तो उसकी concentration फीजी 300-400-500 तक होती है, और वो one time concentration fee है, इसके लावा medicine का cost तो अलग है, तो मैंने ये as a professionalism के लिए रखा हुआ है, कि at least कोई चीज अगर free रहेगी, तो उसको कोई value नहीं रहती है, इसलिए मैंने बहुत कम amount रखा हुआ है, 2500 रुपे है, एक महीने का, बहुत कम amount है, easily affordable है, even student भी afford कर सकते हैं, अपनी pocket money से, तो I would recommend कि अगर आप ये membership plan से जोड़ेने मेरे, तो मुझे भी at least कुछ तो मिलता रहेगा, इससे एक professionalism develop होती रहेगी, एक अच्छा हमारा और आप से एक अच्छा link up रहेगा, बस मैं यहीं चाल रहा हूँ, ओके, तो please membership plan से जुड़िये, और बहुत लोग जुड़ेंगे, तो मुझे और energy आएगी, और आपको मैं प्रामिस करता हूँ कि इस तरह की online, जो video मैं आपको बता रहा हूँ, अब ये इस तरह से आपको एक घंडे तर लगातार बैठ के online कोई query का answer नहीं देगा, except Dr. Mishra, तो मैं कोशिस करूँगा कि मैं और भी महनत करूँ, और आपको दो दो घंडे तर लगातार आपको आपके queries का answer दो, but please मेरे membership plan से जुड़िये, I request each and everyone, ये थोड़ा सा पैसा, मेरे लिए एक energy का काम करेगा, जिससे कि मैं और energy से आपके सामने आऊँगा, आपकी help करूँगा, तो please मेरे membership plan से चुड़िये, और मेरे videos को like कीजिए, मेरे channel को promote कीजिए, तो कि मेरे channel में subscription बहुत कम है, मैं चाहता हूँ कि मेरे channel में subscription बढ़े, तो please मेरे channel को धेर सारा like कीजिए, subscribe कीज and thank you so much for watching, अब मैं यहें में बंद करता हूँ, जिसके भी problem है, जिनको दिक्कत हो रही है, please आप मेरे membership plan से चुड़िये, आपको में membership group में add कर लूँगा, फिर आप जितने questions पूछन पूछना आप पूछिए, okay, thank you so much for watching once again, thank you, जाहे दिए